दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ, जो भी मेरा वीडियो का टॉपिक होता है, मैं वह टॉपिक आप ही लोग से लेता हूँ। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप जो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, अपना सवाल पूछते हैं, मैं उसी के आधार पर वीडियो बनाता हूँ। तो मेरे एक सब्सक्राइबर ने सवाल किया था कि कोई ब्लैंक चेक पर मुझसे साइन करवा लिया और अमाउंट वह खुद भर लिया और अब मुझे वह ब्लैकमेल कर रहा है, तो मैं अब यहाँ पर क्या करूँ। दोस्तों, यहाँ पर मामला बस यही है। तो यहाँ पर आप किसी को ब्लैंक चेक पर साइन करके देते हैं और अमाउंट वह खुद से भर लेता है और आपको अब वह ब्लैकमेल करता है। दोस्तों, जो अब आपको वह ब्लैकमेल कर रहा है, इसका मतलब यही है कि उसने अभी तक चेक को क्लियर नहीं करवाया है, तभी तो वह आपको ब्लैकमेल कर रहा है। अगर चेक क्लियर करा लेता तो आपको वह ब्लैकमेल नहीं करता। तो आप यहाँ पर परेशान ना हो, बस आपको थोड़ा सा काम करना है, आपको उस चेक को स्टॉप करवा देना है। अगर आप उस चेक को स्टॉप करवा देंगे, फिर उसके बाद वह व्यक्ति उस चेक को क्लियर ही नहीं करवा सकता है। तो अब सवाल उठता है कि आखिर वह चेक स्टॉप कैसे होगा। दोस्तों, चेक को स्टॉप कराने का एकदम आसान तरीका है। आपके जिस भी ब्रांच का वह चेक है, आप अपने ब्रांच में जाएं, आप अपने होम ब्रांच में जाएं और आप एक एप्लीकेशन लिख कर ब्रांच मैनेजर को दे दें। आप जैसे ही ब्रांच मैनेजर को एप्लीकेशन लिख कर देंगे, तुरंत वह उस चेक को स्टॉप कर देंगे। या फिर अगर आप mobile banking, net banking use करते हैं तो मोबाइल बैंकिंग, नेट बैंकिंग के माध्यम से आप आसानी से घर बैठे ही उस चेक को स्टॉप कर सकते हैं। आप उस चेक को कैसे स्टॉप करेंगे, यूट्यूब पर ऐसे कई सारे ट्यूटोरियल मिल जाएंगे कि किसी भी चेक को नेट बैंकिंग के माध्यम से कैसे या मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से कैसे स्टॉप करवाएं। आप उसे देख लें और आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आप ये सब नहीं करना चाहते हैं तो आप सीधे बैंक जाइए और बैंक से जाकर उसे स्टॉप करा दीजिए। आपको वहाँ ब्लैकमेल कर रहा है तो आप यहाँ पर सीधे पुलिस से भी कंप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर क्रिमिनल ऑफेंस बनता है। आप पुलिस थाने जाइए और लिखित में लिख कर शिकायत कीजिए। यहाँ पर एकदम पुलिस को एफआईआर दर्ज करना है। अगर पुलिस एफआईआर दर्ज करने से मना करती है तो आप थाने से घर आ जाएं और फिर एक शिकायत लिखें और उसी थाने में स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दें। जब यहाँ पर थाने में स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपका शिकायत जाएगा तो यहाँ पर एक रिकॉर्ड होगा, जो पुलिस अधिकारी हैं उसे एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास यहाँ सबूत है कि आपने थाने में शिकायत किया। जो स्पीड पोस्ट का रिसीविंग होता है आप उसे संभाल कर रख लें, या फिर आप सीधे एसएसपी को भी लिखित में लिखकर शिकायत कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर वो अपने मनमानी तरीके से अमाउंट भर के आपको ब्लैकमेल कर रहा है तो आपको उतना करने का ज़रूरत ही नहीं है। आप सीधे जाइए बैंक में और बैंक में जाकर उस चेक को स्टॉप करवा दीजिए। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।